उपचुनाव के नतीजे आ चुके हैं और खतौली विधानसभा सीट में आरएलडी की जीत हुई है। अब उनके कुल नौ विधायक हो गए हैं और इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं रालोद के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयन्त चौधरी जी। सर, कितनी बड़ी जीत है, क्योंकि आप लोग लगातार कह रहे थे कि 2024 के लिए बड़ा संदेश जाएगा।
बड़ा मैंडेट मिला है, एक बहुत बड़ा विश्वास लोगों ने जताया है और मौका दिया है। और अगर आप देखें मुजफ्फरनगर और शामली इन ज़िलों में जहाँ पहले दूसरे मुद्दे हावी हो गए थे, लोगों ने दोबारा अपने खुशहाली से जुड़े मुद्दों को पहचाना है, उनको बढ़ाने का काम किया है। 16 परसेंट हमारा वोट जो कुछ ही महीने पहले हमें चुनाव में मिला था, आम चुनाव में, बढ़ के हमें मिला है। तो जिस तरह से लोगों की नाराज़गियां हैं सरकार से, वो उन्हें जाहिर करने का मौका मिला। अब सरकार को मौका है कि जनता के उन मुद्दों को पहचाने और काम करे।
सर, अगर बात करें तो बीजेपी के खाते में सीट थी, वहाँ से निकाल के आप लेकर आए हैं रालोद के हिस्से में। अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कितना बड़ा दायित्व तो आपके ऊपर है, क्योंकि चौबीस में निगाहें आपके ऊपर ही होगी।
एक तो ये कॉन्फिडेंस देता है लोगों को कि ऐसा नहीं है कि यही ये रहेंगे, और ये जो हवा लोगों के मन में बना रखा है कि इन्हें हराया नहीं जा सकता, अगर हम सकारात्मक प्रचार करेंगे, डोर टू डोर जाएंगे, मेहनत करेंगे तो मेहनत का फल मिलेगा। मैंने खुद गांव में जाके पर्चियां बांटी हैं, घर घर में गया हूँ, आँख मिलाकर मतदाताओं से बातचीत की है, तो उन्होंने उन बातों को समझा और बहुत प्यार दिया है, मौका दिया है। तो ये सिर्फ मुझे नहीं, पार्टी के, हमारे गठबंधन के सभी कार्यकर्ताओं के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है और सीख है।
सर, अगर बात करें तो विपक्षी एकता भी देखने को मिल रही है। समाजवादी पार्टी के साथ कल प्रसपा का विलय हो गया, शिवपाल यादव जी मिल गए हैं पूरी तरीके से, और मैनपुरी में भी बड़ी जीत हुई है। किस तरीके से इसको देखते हैं, इस समीकरण को?
मैनपुरी की जीत बहुत अच्छी है और बड़ा मार्जिन से डिम्पल जी को दोबारा मौका मिला है और संसद में वो रहेंगी और महिलाओं के मुद्दों को लेकर और समाजवादी पार्टी के हमारे गठबंधन के मुद्दों को उठाएंगी विश्वास के साथ। मैनपुरी की जीत इसलिए भी महत्वपूर्ण होती है कि ये चुनाव हम कोई चाहते नहीं थे, चुनाव इसलिए हुआ क्योंकि मुलायम सिंह जी का निधन हुआ और वो जो एक बहुत बड़ा वैक्यूम लोगों के मन में है, शायद उसे पाटने की कोशिश लोगों ने की है, आशीर्वाद दिया है और दोबारा विश्वास जताया है Akhilesh जी के नेतृत्व में।
तो शिवपाल यादव जी की भी वापसी हुई है, प्रसपा उन्होंने खत्म कर दिया और विलय कर दिया समाजवादी पार्टी में। मुलायम सिंह जी के निधन के बाद परिवार में जो एकता आई, एकजुटता आई है, कितना बड़ा संदेश है ये कार्यकर्ताओं के लिए और तमाम लोगों के लिए?
हर परिवार में बड़े लोग बड़े फैसले लेते हैं। जब चुनौती आती है तो घर में बड़े लोगों के साथ परिवार में बैठा ही जाता है और तब निर्णय लिए जाते हैं। तो क्योंकि वो चाचा हैं, बड़े हैं उम्र में और अनुभव है, उन्होंने सही फैसला लिया, इसका लाभ हम सबको मिलेगा।
सर, रामपुर की हार को किस तरीके से आप देखते हैं, क्योंकि कल आपने ट्वीट भी किया था कि मैं जश्न नहीं मनाऊंगा क्योंकि रामपुर में कहीं ना कहीं गड़बड़ी हुई है।
देखिए, बात रामपुर एक सीट की नहीं है, एक विधायक की सीट की नहीं है। हम हार जाएं कोई बात नहीं, किन परिस्थितियों में हमें हराया गया है ये गौर करने की बात है। और अगर ऐसे ही चुनाव होंगे तो फिर जो हमने अचीव किया है खतौली में और मैनपुरी में और आगे उस पैटर्न पे हम लोग काम नहीं कर पाएंगे। जनता के मत को, जनता के भावनाओं को दबाया गया, कुचला गया है। पुलिस प्रशासन जिसको स्वतंत्र रहना रहना था और चुनाव आयोग के निर्देशन में काम करना था, या तो चुनाव आयोग की ढील रही है या पुलिस प्रशासन पूरी तरह सत्ताधारी दल के साथ समन्वय बना के काम कर रहा था। कई मतदाताओं को लौटाया गया ये कहकर के आप आधार कार्ड पे वोट नहीं कर सकते या आपका फ़ोटो आईडी वैध नहीं है, आपको सिर्फ वोटिंग वोटर कार्ड के बल पे ही आपको मतदान का हक मिलेगा, जो कि सरासर गलत है, झूठ है। तो इस तरह से अगर बड़े-बड़े अधिकारियों ने जो वोट को दबाने का काम किया, ये साफ संकेत हैं कि सरकार ने मन बना लिया था कि एन केन प्रकेन हमें रामपुर जीतनी है, तो वो जीत तो गए, लेकिन लोकतंत्र के लिए बड़ी हार हुई है।
सर, अब आगे की क्या चुनौती रहेगी, क्या रणनीति रहेगी, क्योंकि बड़ा लक्ष्य अब 2024 या पश्चिम का दारोमदार गठबंधन में कहीं ना कहीं आपके ऊपर ही है।
मेरा कोई लक्ष्य एक चुनाव को लेकर नहीं, मेरा लक्ष्य ये है कि जो हमारा समन्वय बना, जो भाईचारा बना, जो सामाजिक शक्तियां हमारे साथ जुड़ी हैं, मैं और मेरे दल का हर एक कार्यकर्ता उनका सम्मान करे, उनका समायोजन करे, ताकि जो जो हमारी सामाजिक समरसता हमारे पार्टी का आधार रहा चौधरी चरण सिंह जी के समय से, जिसको बल दिया चौधरी अजीत सिंह जी ने, उस विचारधारा को मैं मजबूत कर पाऊँ। अब ये तो पड़ाव होते हैं, 2024 का चुनाव आएगा, उसके बाद भी चुनाव आएगा, फिर मौका मिलेगा।
सर एक सवाल
ये जो हम प्रयोग कर रहे हैं, जो कोशिशें कर रहे हैं, उसे ज़मीन पे उतारने के लिए हमें मौके मिलेंगे।
सर एक सवाल और है, अगर बात करें तो 2019 से आप लोगों का गठबंधन चला, समाजवादी पार्टी के साथ सबसे पुराने गठबंधनों में आप ही बचे हैं, बाकी सब पार्टी छोड़ के जा चुके हैं, तो क्या ये विश्वसनीयता आगे तक पूरी तरीके से बरकरार रहेगी?
मुश्किल होता है, दोनों पार्टी की अपनी अलग अलग उम्मीदें होती हैं वर्कर्स की, और हर चुनाव में चीज़ें सामने आती हैं, फ्रिक्शन होता है, तनाव भी पैदा होता है। लेकिन अगर आपस में विश्वास हो और एक बड़े तस्वीर को बनाने के लिए आप साथ जुटे हों, तो छोटी मतभेदों को, छोटी छोटी बातों को आप तरजीह नहीं देते। उसी तरह से बहुत गंभीर तरह से Akhilesh जी ने निर्णय लिए हैं, फैसले लिए हैं, गठबंधन को मजबूत किया है, विश्वास जताया है। और अब हमें खुशी ये भी है कि आज़ाद समाज पार्टी एक बहुत बड़ी एक सामाजिक ताकत है जो हमारे साथ जुटी है। उम्मीद करते हैं कि हम इस गठबंधन को आगे और मजबूत करेंगे, आगे ले जाएंगे।
सर एक आखिरी सवाल है, आज आपने राज्यसभा में जीरो आवर में नोटिस दिया लखीमपुर खीरी हिंसाकांड में मुआवजा को लेकर के।
बड़ी बात है, जब सरकार का कोई एक वादा होता है तो उस वो एक संवैधानिक उनकी ड्यूटी होती है, जिम्मेदारी होती है कि उसको निभाया जाए। लखीमपुर नरसंहार के बाद सरकारी पक्ष वहाँ गया, किसानों ने पंचायत की, किसान संगठन के प्रतिनिधि जिम्मेदार लोग, नेता वहाँ थे और अधिकारियों के सामने कुछ घोषणाएं हुई कि हम हर घायल को दस लाख का मुआवजा देंगे। जो हमारे किसान मारे गए थे उस नरसंहार में, उनको हम सरकारी, उनके परिवार को सरकारी नौकरी देंगे। और जो गवाह हैं, सुप्रीम कोर्ट ने ये मैंडेट किया कि आप उन गवाहों की रक्षा करना ये प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी है। तीनों ही चीज़ में सरकार फेल है। विधानसभा सभा में जब हमारे विधानमंडल दल के नेता श्री राजपाल बालियान जी ने सरकार से सवाल पूछा कि क्या आपने जो घायल हुए उनको दस लाख का मुआवजा दिया है, क्या आपने जो किसान, जो मृतक किसान उनके परिवारों में सरकारी नौकरी दी है, सरकार का स्पष्ट जवाब मिला है नहीं। तो इसलिए उस सवाल को पे प्रकाश डालने के लिए उस बात को सदन में रखने का आज एक मौका मिल रहा है।
शुक्रिया हमसे बातचीत करेंगे रालोद के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी, जो कि बता रहे हैं कि किस तरीके से खतौली में जो विधानसभा सीट पे जीत हुई है वो कितनी बड़ी जीत हुई है और आगे लक्ष्य रहेगा कि गठबंधन बरकरार रहे और गठबंधन बरकरार रखते हुए पार्टी को मजबूत किया जाए। कृष्ण सुनील पांडे के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।